नमस्कार दोस्तों, सारे आशंकाएँ दूर हो चुकी है। जैसा कि मैंने पहले बताया था बिल्कुल वही हुआ है। बिहार तकनीक टेक्निकल सर्विस कमीशन यानी कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग BTSC की ओर से बिहार फार्मासिस्ट की भर्ती आ चुकी है। लिंक एक्टिवेट हो चुका है, देख सकते हैं लिंक आ चुका है ऑनलाइन करने के लिए। एडवर्टाइजमेंट भी, फुल नोटिफिकेशन भी आ चुकी है। तो इसमें साफ-साफ बता दिया गया है कि सिर्फ डिप्लोमा वाले ही भरेंगे और जो B pharma M pharma directly किए हैं विदाउट डिप्लोमा वो लोग आप आवेदन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जो डिप्लोमा करके बी फार्मा एम फार्मा किए हैं वो आवेदन कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ बी फार्मा एम फार्मा किए हैं तो वो आवेदन नहीं कर सकते हैं। ये क्लियर हो चुका है जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था। तो ये देखिए वेतन वगैरह सारा कुछ कोई चेंजिंग नहीं किया गया है, जैसा मैंने पहले ही बताया था बिल्कुल वैसा ही आया है। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए, रोजगार बिहार डॉट कॉम पे उपलब्ध है। ये वीडियो पे क्लिक करके आप देख सकते हैं, सारा कुछ मैंने पहले ही बता दिया था। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कैसे ऑनलाइन करना है, ठीक है, कैसे ऑनलाइन करना है। तो रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आएंगे और यहाँ पे आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, ठीक है। रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आएंगे, सबसे नीचे जाना होगा और यहाँ पे आप डायरेक्टली ऑनलाइन कर पाएंगे। तो चलिए थोड़ी सी डेट मैं बता देता हूँ, क्योंकि जिनको नहीं पता है वो लोग जान ले कि ये जो ऑनलाइन शुरू हो रही है वो 5/4/2023 यानी कि आज के डेट से शुरू हो चुकी है और अंतिम तिथि जो है ऑनलाइन करने की वो 4/5/2023 होगी। तो इसके बाद जो है आप ऑनलाइन नहीं कर पाएंगे। तो जल्दी से आप अपना आवेदन कैसे करेंगे मैं ये इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ, ठीक है। नोटिफिकेशन को आप लोग पूरा पढ़ लीजिएगा, इसमें सब कुछ दिखाया गया है, बताया गया है, या फिर रोजगार बिहार डॉट कॉम पे भी सब कुछ है, तो आकर आप लोग चेक कर लेंगे और उसके बाद ऑनलाइन करेंगे। देखिए यहाँ पर सारा कुछ बताया गया है, जैसे कि एक, एक झलक मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले ऑनलाइन डेट यहाँ पे बता दिया गया है कब से कब तक होगा, फिर आपका एप्लीकेशन फ़ीस कितना लगेगा, कौन सी कैटेगरी को, ये बता दिया गया है। एज लिमिट कितनी होनी चाहिए, जैसा कि देख सकते हैं 1/8/2019 को आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए वो बताया गया है। इसके अलावा वीडियो भी बना हुआ है, ये भी देख सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या है वो भी यहाँ पे साफ-साफ बताया गया है, और क्यों ऐसा बी फार्मा को क्यों हटा दिया गया, एम फार्मा को क्यों हटा दिया गया कोर्ट के आदेश पे, तो यहाँ से कोर्ट ऑर्डर भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कैटेगरी वाइज सीटें दिखाई गई है, उसको भी आप लोग चेक कर सकते हैं, और चयन प्रक्रिया सिलेक्शन प्रोसेस क्या है वो भी यहाँ पे बताया गया है, रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आके देख लीजिएगा। तो चलिए अब अप्लाई ऑनलाइन वाले पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए अप्लाई का ऑप्शन आ चुका है, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। अब नीचे खुल चुकी है, यहाँ पे टोटली हम लोग रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये टर्म एंड कंडीशन डिक्लेरेशन जो भी है इसको आपको एक्सेप्ट कर लेना है क्लिक करके, और यहाँ पे I accept पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या-क्या भरना है ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे कैंडिडेट का नाम, जो भी आपका नाम है वो लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे फादर का नाम, जो भी आपके फादर का नाम है वो लिख देंगे। फिर यहाँ पे मदर का नाम है तो मा-, माता का नाम भी लिख देंगे। फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो भी आपका है उसे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। महीना, दिन और ईयर जो भी आपका है वो सेलेक्ट कर लेंगे, जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे।
और मैरिड अनमैरिड जो भी है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। करने के बाद सिटीजनशिप आपसे पूछा जाएगा तो इंडिया का सेलेक्ट कर लेंगे। रिलीज रिलीजन आपका धर्म क्या है वो सेलेक्ट करेंगे। और डोमिसाइल स्टेट आपका क्या है, बिहार है या दूसरे स्टेट से है, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। करने के बाद यहाँ पे देखिए ये जो आपका आ गया एप्लीकेंट डोमिसाइल डिटेल, यहाँ पे आपको बिहार का जो अगर है तो यहाँ पे फ्रीडम फाइटर अगर आप हैं रिलेटेड तो यहाँ पे आपको यस करना है, नहीं तो नो कर देना है। मैं नो कर देता हूँ। हैंडीकैपेड है तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। करने के बाद यहाँ पे अब जो नीचे आता है आपका होम डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है उसे सेलेक्ट कर लेंगे, अपना ज़िला सेलेक्ट करेंगे जो भी आपका ज़िला है। और उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी आपकी आ जाएगी, जनरल एस सी एस टी जो भी है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर जो भी आपका है उसे दस अंकों का मोबाइल नंबर डाल देना है। फिर ईमेल आईडी डाल देनी है। और कार्यरत पूर्व कर्मचारी, अगर आप पहले से कार कार्यरत हैं या पूर्व कर्मचारी हैं, एक्स सर्विसमैन है तो यस नो कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। करने के बाद अगर आप यस करेंगे तो उसका पूरा डिटेल देखिए आपको भरना पड़ेगा। देखिए खोलने के बाद देखिए यहाँ पे पूरा डिटेल आपको कहाँ काम किए हैं, कब काम किए हैं, किस पद पे काम किए हैं, ये सारा कुछ आपको बताना होगा। तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। और अगर आप पहले से कर्म संविदा पर काम कर रहे हैं तो आपको देखिए प्रीफरेंस मिलेगा। चयन प्रक्रिया मैंने पहले ही दिखा दिया आपको। देखिए यहाँ पे चयन प्रक्रिया जो पहले से कार्यरत है बिहार राज्य के सरकारी अस्पतालों में उनको पाँच अंक एक्स्ट्रा मिलेगा। तो ये सब जो है अगर आप पहले से काम कर रहे हैं सरकारी अस्पताल में तो ज़रूर भरिएगा ये वाला सेक्शन, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं नो नॉन पब्लिशर एडवर्टाइजमेंट, यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। तो एलिजिबल आप हैं कि नहीं हैं वो आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे यस कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं तो registration with Bihar pharmacy council में है तो यस कर लेंगे। और करने के बाद देखिए यहाँ पे कौन रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, ईयर मांगेगा, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ईयर है वो डालेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेम डालेंगे कैंडिडेट परमानेंट एड्रेस के लिए पूरी पूरा पता के लिए यहाँ पे पूरा फुल नाम लिख देना है, हाउस नंबर या गांव का नाम लिख देना है, पोस्ट ऑफिस है, स्टेट आपका आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, ब्लॉक नेम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका ब्लॉक है। सेलेक्ट करने के बाद पुलिस स्टेशन आ जाएगा, पुलिस स्टेशन सेलेक्ट कर लेंगे। फिर विलेज आ जाएगा, विलेज सेलेक्ट कर लेंगे। फिर पिन कोड आ जाएगा, जो भी आपका पिन कोड है उसे भर देंगे। फिर यहाँ पे आ जाता है आपका दसवीं का बोर्ड चुनने के लिए, जो भी आपका बोर्ड है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। ईयर ऑफ पासिंग, जब जब भी आपने पास किया है उसका ईयर आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे रोल नंबर है, इवेल्यूशन टाइप क्या था, परसेंटेज या मार्क्स, तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, या ग्रेड जो भी आपका है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे परसेंटेज आपका कितना है वो डालेंगे, डिवीज़न आपका कौन सा था वो डालेंगे। इतना डालने के बाद यहाँ पे आ जाता है इंटरमीडिएट का, फिर उसी प्रकार से आपको इंटरमीडिएट का डिटेल यहाँ पे फिल कर लेना है। फिर नीचे आ जाता है essential qualification, diploma in pharmacy आपने किया है कि नहीं किया है, यस नो कर सकते हैं। तो नो करेंगे तो आपको भरने नहीं मिलेगा, इसलिए यहाँ पे यस करना है।
यस करने के बाद कहाँ से किए हैं, इंस्टीट्यूट, कॉलेज या यूनिवर्सिटी, उसका नाम यहाँ पे भर देना है। ईयर ऑफ पासिंग डाल देनी है, कब पास किया है। फिर ग्रेड सिस्टम था या नहीं, तो यहाँ पे यस नो कर सकते हैं, तो यस कर सकते हैं। फिर टोटल मार्क्स आपको यहाँ पे डालेंगे, परसेंटेज यहाँ पे डाल देंगे। अगर नो करेंगे यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे टोटल ऑब्टेनेड मार्क यहाँ पे परसेंटेज आपको फिल करना होगा। तो मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ और परसेंटेज आपका जितना भी था वो यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। डालने के बाद नीचे आते हैं तो देखिए हायर क्वालिफिकेशन अगर आपका है, bachelor of pharmacy B pharma कर रखा है आपने, तो यस करेंगे और उसका डिटेल फिल कर देंगे। अगर नहीं किया है तो नो रहने देंगे। और वैकल्पिक में है जो आपका एम फार्मा है तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। जो भी आपका है उसे फिल कर लेंगे। फिर आपका ये वेरिफिकेशन कैप्चा है, ये कैप्चा यहाँ पे फिल करेंगे, वैलिडेट एंड प्रीव्यू पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप वैलिडेट एंड प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, आपने जो भी फॉर्म में भरा है वो आपको सारा कुछ दिखाई दे देगा। अगर सब कुछ कुछ गलती है तो एडिट पे क्लिक करके इसको एडिट कर लेंगे, नहीं तो यहाँ पे टिक करेंगे तो देखिए सबमिट का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, ठीक है। अब आपका फॉर्म जो है सबमिट हो चुका है, यहाँ पे पेंडिंग दिखा रहा है वेरिफिकेशन, ठीक है। तो इसको क्या करना है, वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे पहले ईमेल आईडी को वेरीफाई करनी है, ईमेल पे क्लिक करेंगे, एक ओटीपी आपके ईमेल आईडी पे चली जाएगी। फिर यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ओटीपी आपके मोबाइल पे चली जाएगी। अब दोनों का ओटीपी यहाँ पे फिल करेंगे, दोनों को वेरीफाई कर लेंगे और व्यू रजिस्ट्रेशन स्लिप पे क्लिक करके आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। अब देखिए दोनों वेरीफाई हो चुकी है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी। अब हम लोग रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, व्यू रजिस्ट्रेशन पे, तो जो आपने रजिस्ट्रेशन किया है उसका पूरा ब्यौरा आपके सामने आ जाएगा। अब इसको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर में आपको ऑप्शन मिलता है प्रिंट आउट का, इसको प्रिंट करके रख लेना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन को प्रिंट करके रख लेना है, तो मैं इसे रख लेता हूँ पहले सेव करके। सेव कर लिया है मैंने, यहाँ पे सेव हो चुका है। अब आ जाता है आपका नीचे, देखिए नीचे आ जाते हैं, देखिए प्रोसीड टू पेमेंट दिखा रहा है, तो यहाँ पे ठीक है, तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करते हैं आपको पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि किस माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे credit card, debit card, net banking, UPI या यहाँ पे बड्डी दिया गया है, इससे भी कर सकते हैं, या फिर ई चालान के माध्यम से भी पैसा जमा कर सकते हैं। तो ये पेमेंट को ऑप्शन का आपको सेलेक्ट कर लेना है और पेमेंट कर लेना है। पेमेंट करने के बाद जो है आपको पेमेंट स्लिप मिल जाएगी। इस पेमेंट स्लिप को आपको रख लेना है, ठीक है, रख लेना है प्रिंट आउट करके। प्रिंट का ऑप्शन आपको नीचे मिल जाती है, देखिए यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इसको प्रिंट करके रख लेंगे। प्रिंट करने के बाद उस होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको मिल जाएगा आपका फोटो सिग्नेचर अपलोड करने का ऑप्शन। यहाँ पे फोटो और यहाँ पे सिग्नेचर आपको अपलोड कर देना है। फोटो आपका देख सकते हैं यहाँ पे दो सौ डी पी आई का फ़ोटो होना चाहिए कम से कम, ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस के बी तक का अपलोड कर सकते हैं, उससे ज़्यादा का नहीं अपलोड कर सकते हैं। फिर पंद्रह के बी तक का आप सिग्नेचर अपलोड करेंगे और अपलोड फ़ोटो एंड सिग्नेचर पर क्लिक करके इसको पेमेंट जो है अपलोड कर लेंगे।
फोटो सिग्नेचर अपलोड हो जाने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, देखिए proceed for final submission of application form, इसी पे आपको क्लिक करके अपने फॉर्म को जो है फाइनल सबमिट कर लेना है। फाइनल सबमिट होते ही आपको मैसेज मिल जाएगा कि आपका फॉर्म जो है सबमिट सक्सेसफुली हो चुका है। तो इसको आप देखिए यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है या फिर यहाँ पे भी आपको प्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है, एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करके रख लेंगे। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि अगर आप एक सेकंड के लिए भी बैक हो जाते हैं, यानी कि अगर आपका कहीं पे भी फेल हो जाता है तो आपको दोबारा लॉगिन करने का मौका नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आपका पेमेंट फेल हो जाता है तो आप दोबारा पेमेंट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो आपको होम पेज पे आना है, बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन पे, ये बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा फीस पेमेंट का दोबारा के लिए। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाती है, तो इसको आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करके डालेंगे, ये कैप्चा यहाँ पे डाल के प्रोसीड करेंगे और आप अपना पेमेंट दोबारा से कर सकते हैं अगर कहीं पे फंसता है तो। तो इस प्रकार से जो है आवेदन कर सकते हैं। उम्मीद करता है जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share कर दे, चैनल को Subscribe कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।